और एक और बड़ी खबर यहाँ आपको बता दें दिली गाजियाबाद के गाजीपूर बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे 200 किसानों के खिलाब FIR दर्च की गई है किसानों पर कथी तौर पर गाजियों में तोड़ फोर्ड करने और बीजेपी कारिकरताओं के साथ जड़प का आरोप है तो 200 से ज्यादा किसानों के ऊपर मामरा दर्च हुआ FIR और हमारे सही हो की मोहित इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है और ज्यादा अपडेट लेकर मोहित 200 से ज्यादा किसानों पर FIR होने की बात की जारी है गाड़ियों में तोड़ फोर्ड और बीजेपी कारिकरताओं के साथ मारपीट करने का इन पर आरोप लगा है जी बिल्колा देखिए दो तिन दिन पहले हमने देखा था कि बीजेपी के एक नेता थे यूपी के जिनका एक प्रोसेशन जा रहा था जिसमें यह काफी गाड़ियां थी उनके काफी समर्तक थे जो की डेली मेरेट एक्सप्रस पे था और डेली मेरेट एक्सप्रस पे वहीं गाजीपूर पे आता है जहां पे एक तरफ किसान काफी समय से अल्मूस साथ महीने से बैठके धरना दे रहे हैं तो जब ये वहाँ पे आया तो काफी किसान और जो भारती जनता पार्टी के समर तक तक तो उनके बीच में जड़ा फोगी है किसानों की तरफ से ऐसा बीजेपी कह रही है कि उनकी गाड़ियां भी तोड़ी गई हैं उनके अटी फार्मर जो हैं वहाँ पे नारे लगाए तो ऐलिगेशन और काउंटर ऐलिगेशन थे और फार्मर्स ने भी का कि बीजेपी समर्थगों ने हम पे हमला किया अब जो पुलीस में एक एफायार दर्ज करी है जो की कौशामभी में दर्ज की गई है और इसमें जो दो सो और वहाँ पे दंगा भरकाया दंगा हए और अब एक और दर्ज हुही हाला कि एक और एफ कशनटर आर लेगेशन दोनों आ रहे हैं भार्ते किसान ईउन ने ढूंगे क्योंकि रहते गासी को जातर किसान बठेंगे उनका ऐफिलिएशन भारते किसान बठें नका एफिलिये प्रदेश की काफी बड़ी किसान की जो है और्गनाइजेशन है तो दोनों तरफ से जो है F.I.R. हो गई है जो दूसरी F.I.R. है उसमें अक्यूस किया गए वो बंद कर दिया है जी जी मोहित आपका बहुत बहुत शुक्रें तमाम चौनकारी के लिए